योर एक्सेलेंसी प्रधानमंत्री शेख हसीना जी, TRIPURA के मुख्यमंत्री माणिक साहा जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे सहयोगी डॉक्टर जयशंकर, श्री अश्विनी वैष्णव, श्री आर के सिंह, श्री जी किशन रेड्डी, इस समारोह से जुड़े सभी साथीगण, नमस्कार। ये बहुत खुशी की बात है कि हम एक बार फिर भारत BANGLADEsh सहयोग की सफलता को सेलिब्रेट करने के लिए एक साथ जुड़े हैं। हमारे संबंध निरंतर नई ऊंचाइयां छू रहे हैं। पिछले नौ वर्षों में हमने मिलकर जितना काम किया है, इतना काम कई दशकों में भी नहीं हुआ था। हमने बॉर्डर पर शांति, सुरक्षा और स्थिरता की बहाली के लिए दशकों से लंबित लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट किया और मैरीटाइम बाउंड्री को भी सुलझाया। दोनों देशों के लोगों की साझा अपेक्षाओं और आकांक्षाओं पूरा करने के लिए हमने इंफ्रास्ट्रक्चर और कनेक्टिविटी के विकास पर विशेष बल दिया। पिछले नौ वर्षों में तीन नई बस सेवाएं शुरू की गई हैं। इससे ढाका, AGARTALA, शिलांग, गुवाहाटी और KOLKATA को आपस में जोड़ा गया। पिछले नौ वर्षों में तीन नई रेल सेवाएं भी शुरू की गई। 2020 से तो भारत BANGLADEsh के बीच कंटेनर और पार्सल ट्रेनें भी चल रही हैं। पिछले नौ वर्षों में इनलैंड वाटरवेज को पैसेंजर और गुड्स के यातायात के लिए विकसित किया गया। इसी रास्ते से BANGLADEsh से TRIPURA के लिए एक्सपोर्ट का रास्ता खुल गया है। विश्व का सबसे बड़ा क्रूज गंगा विलास भारत और BANGLADEsh के बीच शुरू होने से पर्यटन को बढ़ावा मिला है। पिछले नौ वर्षों में चिटागोंग और मोंगला पोर्ट के रास्ते से भारत के उत्तर पूर्व के राज्यों को जोड़ा गया है। हमारे कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स ने कोविड महामारी के दौरान लाइफलाइन का काम किया। ऑक्सीजन एक्सप्रेस ने 4000 टन से ज्यादा लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन भारत से BANGLADEsh पहुंचाई। पिछले नौ सालों में भारत BANGLADEsh सीमा क्षेत्र पर चार नए इमिग्रेशन चेकपोस्ट खोले गए हैं और पिछले नौ वर्षों में हमारा आपसी व्यापार लगभग तीन गुना हो गया है। फ्रेंड्स, इन नौ वर्षों की यात्रा में आज अखौरा AGARTala रेल लिंक, उसका उद्घाटन भी एक ऐतिहासिक पल है। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों से BANGLADEsh का ये पहला रेल लिंक है। TRIPURA का BANGLADEsh के साथ लिबरेशन स्ट्रगल के समय से गहरा नाता रहा है। इस लिंक के माध्यम से पूर्वोत्तर भारत के राज्य BANGLADEsh के पोर्ट्स भी जुड़ेंगे। खुलना मोंगला पोर्ट रेल लाइन इसके बनने से अब BANGLADEsh का मोंगला पोर्ट रेलवे के रास्ते ढाका और KOLKATA ट्रेड सेंटर से जुड़ गया है। मुझे खुशी है कि आज हमने मैत्री थर्मल पावर प्रोजेक्ट के दूसरे यूनिट का उद्घाटन किया। पिछले नौ वर्षों में हमारे पावर और एनर्जी सहयोग में ये एक नई कड़ी है। 2015 से 160 मेगावाट बिजली TRIPURA से BANGLADEsh जा रही है। पिछले वर्ष हमने मैत्री थर्मल पावर प्लांट के पहले यूनिट का अनावरण किया था। इसी वर्ष मार्च में दोनों देशों के बीच पहली cross border high speed diesel pipeline का उद्घाटन किया गया। हमारे आपसी सहयोग से BANGLADEsh की एनर्जी सिक्योरिटी को बल मिला है। ऊर्जा के क्षेत्र में BANGLADEsh आत्मनिर्भरता की ओर अग्रसर हुआ है। यही नहीं, इस वर्ष सब रीजनल कनेक्टिविटी के लिए भारत, BANGLADESH और नेपाल के बीच बिजली के आदान प्रदान पर भी सहमति बनी है। फ्रेंड्स, हमने सबका साथ सबका विकास की हमारी अप्रोच को BANGLADESH जैसे अपने निकटतम पड़ोसी मित्र के लिए भी प्रासंगिक माना है। BANGLADESH का सबसे बड़ा डेवलपमेंट पार्टनर होने पर हम गौरवान्वित महसूस करते हैं। पिछले नौ वर्षों में विभिन्न क्षेत्रों में विकास कार्यों के लिए लगभग 10 बिलियन डॉलर की सहायता दी जा रही है। हमारे अचीवमेंट्स की लिस्ट इतनी बड़ी है कि उसकी व्याख्या करते हुए पूरा दिन निकल जाए। हमने साथ मिलकर पुराने रुके हुए काम तो पूरे किए ही हैं, लेकिन आज के कार्यक्रम की एक और विशेषता है। आज जिन तीन प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया गया है, उनका निर्णय भी हमने ही लिया था और इन्हें लोगों को समर्पित करने का सौभाग्य भी हमें ही मिला है। फ्रेंड्स, हमारे संयुक्त प्रयासों की सफलता के लिए मैं प्रधानमंत्री शेख हसीना जी का विशेष रूप से आभार प्रकट करता हूं। कुछ सप्ताह पहले वे जी ट्वेंटी समिट में विशेष अतिथि के रूप में भी शामिल हुई। हमें उनका स्वागत सम्मान करने का अवसर मिला। इसके लिए भी मैं प्रधानमंत्री शेख हसीना जी का हृदय से आभार प्रकट करता हूं। एक्सेलेंसी, आपके स्मार्ट BANGLADESH, स्मार्ट BANGLADESH को आगे बढ़ाने में भारत पूरा सहयोग देता रहेगा। मुझे खुशी है कि BANGLADESH के 12 जिलों में 12 आईटी पार्क बनाने में भारत सहयोग दे रहा है। फिनटेक के क्षेत्र में दोनों देशों के पेमेंट गेटवेज को जोड़ने के लिए भी सहमति बनी है। मेरा पूर्ण विश्वास है कि हमारे साझा प्रयासों से बंद बंगबंधु के सोनार BANGLADESH का विजन साकार होगा। एक बार फिर इस आयोजन में शामिल होने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।